नमस्कार, मैं आलो कर्मिन खुश, जिला भी हरिक खगडिया, आप सब का अगनंदन करता हूं, और जैसा कि हम सब जानते हैं, भारत सहित, सभी देश अभी कोरोना वेश्विक महामारी के दौर से गुजर रहे हैं, और इसके लिए संगश्ट कर रहे हैं, इस बीमारी के पड़ लक्षित नहीं होते हैं, एवं कई लोग हमें से इसके केरियर हो सकते हैं, और इसका संक्रमन बड़ी तीजी से करता है, निश्चित रूप से इसको रोपने के लिए सरकार के अलावा जन समान के भादुदारी अत्यनतार्शन है, और कई चीज़ें करके और ना करके हम लोग एक बिमारी को फैलने से रोप सकते हैं, आज मैं आपनों को बताना चाहूं ना कि इस बिमारी के क्या लक्षन है, एवं अगर ऐसे लक्षन दिखाए दें को हमको क्या करना चाहिए, तो सरपथम या बिमारी पुरणा वारिस के कारण जो पहलती है, इसमें सूखी खांसी, बुखार, सिर में दर्थ, बदन में दर्थ, सर्दी जैसे लक्षन दिखाई जते हैं, और अगर आपको इसमें से कोई भी लक्षन है, अभी ठाल के लाद, तो हम लोगों को तुरंट, हम लोगों को डॉक्टर को करना चाहिए, साथी साथ, बाकी लोगों से एक सु सबसे बड़ा मांधिया, इन हाथों से हम लोग अलग जगों पर जाते हैं, तो चीजों पर वस्तुओं को छूते हैं, कपड़ों को छूते हैं, लोगों से मिलते हैं, उसे हाथ मिलाते समय उन्सके संपर्क में आते हैं, और या बिमारी मुख्यता संपर्क से, या सपर्ष क अब आपने हाथों को बार बार साबून से या सहे टाइजर से धोते रहना चाहिए एवन प्रयास करना चाहिए कि हम लोगों से हाथ नाव नहीं साथी साथ आज के समय जब यह बीमारी पुरी तरीके से पुरे देशों में पहले होई है अभी वर्तमान में लॉक्डाउन की इस्तिती है जहां पर किसी भी कारे को या बाहर आने जाने को करती बंदिर किया गया है आवशक सेवाँ के तरीक दूसरी चीज जह हम लोगों को सर्दी जैसे लक्षन है या दुखाम है तो मू ढखक कर चीखना चाहिए अत्वा मास्क पह करने की आफशकता नहीं है क्योंकि मास्क वही लोग पहने हैं जिनको की सर्दी जुकाम जैसे कुछ लक्षन है या अगर आप प्रमानिक रूप से कोरोना वायरस से पेड़िक है तो या पिर आपके सहयोग में आपके परिवार के वैसे सल्द्सक जो आपके निरंतर संपर् मात्र शुरक्षे दूरी जो लगबग एक मीटर की होती है अगर हम लोग बाकी लोगों से बनाया रखते हैं जिससे सोशल डिस्टेंसिंग भी का जाता है और आयोजनों में ना जाएं खर से अनावश्यक बाहर ना निकने तब भी हमारा एक युगडान इस विमारी को रोकने में हो सकता है जादी हमको कोई भी लक्षन दिखाए देते हैं तो सबसार प्रतम हम लोगों को डॉक्टर को कंसल करना चाहिए प्राइवेट फ्लिनिक्स में भी सब जगा फ्लू सेंटर्स बनाये गएं बनाये गएं साथ सबी सरकारी अस्पतालों को अभी वक्तमान में इस बीमारी के पती सेंसिटाइज किया गया एवं हर जगर इस बीमारी के बारे में जो आवशक तयारी की जानी है की जा रही है की जा चुकी है तो हमनों को तुरंग संपर्थ करना चाहिए डॉक्टर से एवं यदी हमनों को लगता है और संबंगित चिकित सक ऐसा पाते हैं कि आपके जांच कराई जाने की आप शकता है तो मिश्चित रूप से जांच कराई जानी चाहिए और सारी व्यवस्था राज सरकार द्वारा भी वत्तमाई ने दू जा रही है साथी साथ हमनों को ध्यान डखना चाहिए कि जो टिशू पेपर या मास्क जो व्यवरित हो चु मेरा मानना है कि अगर हम सब मिलकर इस अभियान में इस मुहीन में अपना सहयोग दें मातर घर से बाहर ना निकलतर ज्यादा लोगों से ना मिलकर और आविशक जो भी चितावनिया दी गए उसका में पालिंग करते दो तब भी इस बीमारी को रोपने में बहुत हट तक हम सक्षन है सकते हैं मैं आप सबों के सहीोग क्या प्यक्षा करता हूं और मेरा विश्वास कि अगर हम सब मिलकर रहे हैं तो इस बीमारी को जरूर मांदे में अल्यवाद सुना इवं चांदियों का हॉल मार्ग जेवर का सोरूम पता न्यू गोपाल जोलर स्थाना रोड खगडिया